अज़ीज़ तलबा व तालिबात, साल अव्वल उर्दू इख्तियारी मज़मून, मैसूर यूनिवर्सिटी। सेशन का उन्वान है बाग व बहार का मतन। सेशन के मेन कंटेंट हैं जदीद। जिस ज़माने में मीर अमन ने कलकत्ते में बाग व बहार लिखी है, उसी ज़माने में यानी उन्हीं दिनों शुमाली हिंदुस्तान में एक दूसरे मुसन्निफ़ ज़री ने भी किस्से चार दरवेश का उर्दू में तर्जुमा किया था। इस तर्जुमे की ज़बान आसान है, सादा व साफ है, लेकिन उबाली खिचड़ी की तरह बेमज़ा भी है। मीर अमन की नस्र में जो हुस्न, ताकत और छा जाने वाली कैफियत है, उसमें उनके ज़माने का कोई शख्स उनका शरीक नज़र नहीं आता। यही वजह है कि बाग बहार को जदीद उर्दू नस्र का पहला सहीफ़ा कहा गया है। हुकूमत जम्मू कश्मीर की माली ताउन से मकतब जामिया नई दिल्ली ने मियारी अदब के नाम क्लासिकी किताबों को शाया करने का सिलसिले का आगाज़ हुआ। इस मियारी अदब का मकसद था सही मतन कम से कम कीमत पर बेहतर तबाअत के साथ तालिब इल्मों के लिए मुहैया किया जा सके और ज़ख़ामत को कम कर दिया गया और मुरत्तिब मतन का मुकदमा तीन चार सफ़ात पर मुश्तमिल कर दिया गया। मीर अमन की दूसरी तसनीफ़ गंज खूबी का मुकम्मल नुस्खा मीर अमन की हाथ का लिखा हुआ मौजूद है। इसमें गिलक्राइस्ट अक्सर व बेशतर मारूफ और मजहूल आवाज़ों के लिए अलामतों का इस्तेमाल किया गया। हिंदी मैनुअल में 102 सफ़ात की बाग बहार शाया हुए थे। हिंदी की तलाश रशीद हसन खां सरगर्दा थे कि हुस्न इत्तेफाक से डॉक्टर सिद्दीकुर रहमान उस्ताद शोबा उर्दू जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी न्यू दिल्ली।
किदवई को गैर अदबी सिलसिले में लंदन जाना हुआ था और ख़ुद उन्होंने किदवई साहब ने पीएचडी के लिए जॉन गिलक्राइस्ट पर एक मकाला लिखा था। वो भी खुद इस मजमुए को देखना चाहते थे। लंदन से वापस आकर एक खुशखबरी दी कि हिंदी मैनुअल मिल गया। रशीद हसन खां को खुशी की इंतहा न रही। उन्होंने ये कहा कि बाज़ मजबूरियों की बिना पर वो उसका अक्स न ला सके, लेकिन इसके लिए इंतज़ाम का बंदोबस्त कर आए हैं। लेकिन वादा वफा न हुआ। उन्होंने ये ख्याल किया कि आसमान से गिरा खजूर में अटका। मुंबई यूनिवर्सिटी के एक सेमिनार में डॉक्टर अब्दुल सत्तार दिलवी, जो सदर शोबे उर्दू मुंबई यूनिवर्सिटी के घर पर उनके बिरादर बुज़ुर्ग मोहम्मद कासिम दिलवी साहब से मुलाकात हुई। कासिम साहब माकूल और मुहज़्ज़िब इंसान थे। मालूम हुआ कि वो लंदन में रहते हैं। रशीद साहब को इस किताब की लौ लगी थी। फ़ौरन उन्होंने फलां किताब यानी बाग बहार की अक्स की ज़रूरत का इजहार किया। फौरी तौर पर वादा किया तो जी खुश हुआ। इसके बाद लंदन से एक पार्सल शायाशुदा बाग बहार का अक्स हिंदी मैनुअल मिला, तकरीबन 20-21 साल के इंतज़ार के बाद और तलाश के बाद ये अक्स मिला। चंद दिनों के बाद मीर अमन खत्ती नुस्खा लंदन से ही मिला। 1804 ईस्वी में, उससे कबल 1802 ईस्वी में पहला एडिशन चहार दरवेश के उन्वान से छपा। 1803 ईस्वी में हिंदुस्तानी प्रेस कॉन्फ्रेंस से शाया हुआ। 1804 ईस्वी में पहला एडिशन मतन एराब, अलामात और रमूज़ औकाफ की शमूलियत के साथ छपा है। यही सूरत हिंदी मैनुअल में शामिल 102 सफ़ात की है। इस तरह ये लाजिम ठहरा है कि इस बुनियादी नुस्खे के इल्तज़ामात को बरकरार रखा जाए, यानी ज़रूरी अल्फाज को एराब से खाली न रखा जाए। मारूफ व मजहूल और गुन्ना आवाज़ों के लिए अलामात को बरकरार रखा जाए।
ये कदीम ख़त्ती नुस्खा हिंदी मैनुअल और नुस्खे अब्दुल हक से भी हस्ब ज़रूरत इस्तिफ़ादा किया गया। बाग बहार से दिलचस्पी रखने वाले तलबा और असातिज़ा इससे रोशनी हासिल करते रहेंगे। रमूज़ औक़ाफ़ को भी शामिल रखा जाए। अगर मुसन्निफ़ तहरीर के मुताबिक एराब रखे जाए तो तालिब इल्म और असातिज़ा में उलझन पैदा होती है। मिसाल के तौर पर छिपना छिपता है। आजकल दिल्ली वाले छुपना कहते हैं। हाँ, अहले लखनऊ छिपना कहते हैं। इशाअत अव्वल और हिंदी मैनुअल दोनों में हर जगह अलीफ ऐन लाम अलीफ आला, अलीफ दाल नून अलीफ अदना है। इस तरह मोहल्ला है। जुमेरात की जगह जमेरात लिखा गया। मजाक मजाक, इसकी जमा मजाकें। मतन की तदवीन हवाशी में तशरीहात, मानी व मतलब, इमला, कवायद, जुमलों की तरतीब और मानवियत भी तशरीह के मोहताज नज़र आते हैं। नंबर दो, बहुत से लफ्ज़ मतरूक हैं। मिसाल के तौर पर गुंबद के बजाय गुम्बज। अफ़आल की शक्लें सफ़ा एक सौ सैंतीस पर एक जुमला यूँ है, सब सरकारों में जो तोहफ़ा चाहिए था मेरी दुकान से जाता, बाद के नुस्खों में चाहता बन गया। बाद के नुस्खों में चाहना बन गया, जो अब मुस्तमिल है। नंबर चार, तज़कीर और तानीस में भी तग़य्युरात हैं। खिलाअत को मुअन्नस लिखा है, नामक को मुअन्नस लिखा है। इस मुकदमे के पहले हिस्से में बागो बहार के ये वजाहत की जा चुकी है कि बागो बहार के ये पाँच नुस्खे पेश नज़र रहे हैं। ख़त्ती नुस्खा रिवायत अव्वल जो नून से इसकी अलामत है, हिंदी मैनुअल मीम, तबा अव्वल 1804 ईस्वी में काफ, मुरत्तिबा डक्कन फारबस फे से, मुरत्तिबा मौलवी अब्दुल हक ऐन से। मतन की बुनियाद काफ पर रखी गई है। शुक्रिया।